Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two में मैं हूँ पल्लवी। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और खुश भी होंगे और अपनी अपनी लाइफ में आगे भी बढ़ रहे होंगे। फ्रेंड्स, मैं आज आपके सभी के सामने पिक अ पाइल रीडिंग लेकर आई हूँ, जिसमें आपको एक पाइल चूज़ करनी है और आज की इस पिक अ पाइल रीडिंग का टॉपिक है शुड आई wait और move on. ठीक है फ्रेंड्स, यानी क्या है, आपके आपको अपने पार्टनर का वेट करना चाहिए या move on करना चाहिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपकी कोई भी सिचुएशन हो सकती है आपके relationship को लेकर। जैसे कि हो सकता है कि आप अपने पार्टनर से सेपरेशन में हो काफ़ी लंबे समय से, या फिर आप टॉक्सिक relationship में हो, या फिर आपका ब्रेकअप या डाइवोर्स हो गया हो, या आप एक लॉन्ग डिस्टेंस relationship में हैं, या फिर आप नो कॉन्टैक्ट की सिचुएशन में, या फिर बातें तो होती हैं बट बहुत कम कम बातें होती हैं। तो ये रीडिंग आपके लिए ही है, आप इसे देख सकते हैं। ये वीडियो मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन देख सकता है। एंड फ्रेंड्स, ये रीडिंग जेंडर स्पेसिफिक भी नहीं है, तो आपको जो जैसे रेजोनेट करे आप वैसे ही लीजिएगा। देखिए, मैंने यहाँ पर दो पाइल्स, दो पाइल ग्रुप बना रखे हैं। फर्स्ट पाइल जो है वो है green Buddha and second pile है आपका येलो बुद्धा। आप लोग जिस भी बुद्धा से, जिस भी कलर से या जिस भी पाइल से ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं उसे ही सेलेक्ट कीजिएगा। अगर आपको सेलेक्ट करने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप वीडियो को पॉज करके अपने पर्सन के बारे में आंख बंद करके सोचें और फिर आंख खोलकर देखें। आपको जो ज़्यादा अट्रैक्ट करे उसे ही सेलेक्ट कीजिएगा। यहाँ पर यहाँ फिर आप दोनों पाइल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, दोनों देख सकते हैं। जो ज़्यादा रेजोनेट करे आपसे उसे ही आप अपनी पाइल समझिएगा। वैसे फ्रेंड्स, मैं टाइम स्टैम्प नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन दोनों जगह दे दूंगी ताकि आप अपने सेलेक्ट की हुई पाइल पर आसानी से जा सकें। ठीक है ना फ्रेंड्स? तो और सेकंड थिंग कि फ्रेंड्स, ये एक general reading है, तो हो सकता है ये आप सभी से रेजोनेट करे और हो सकता है ना भी करे, बट आप निराश ना हुए। आप मेरी नेक्स्ट वीडियो का भी वेट कर सकते हैं और मेरे और जो यूट्यूब पे जो और भी रीडिंग्स आती हैं और यूट्यूब tarot रीडर्स हैं उनकी भी रीडिंग्स आप देख सकते हैं। बट मैं प्रे करती हूँ कि ये मेजॉरिटी लेवल पर आप सभी से रेजोनेट करे ताकि आप सभी को कुछ ना कुछ गाइडेंस मिल सके। फ्रेंड्स, अगर आपसे मेरी ये वीडियो रेजोनेट करती है और आपको मेरी इस वीडियो से कोई गाइडेंस मिलती है और आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन पर प्रेस भी कीजिएगा ताकि मेरी और भी वीडियोस के नोटिफिकेशंस भी आपको मिलते रहें। और साथ ही मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शंस में भी लिखकर ज़रूर बताएं कि आपसे मेरी ये पाइल, मेरी ये रीडिंग रेजोनेट करती है या नहीं करती है, ठीक है ना फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आप बिल्कुल पॉजिटिव रहें और मैं अब आपको बताने जा रही हूँ, आई थिंक आपने अभी तक चूज़ भी कर ली होगी अपनी पाइल। तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट पाइल ग्रीन पाइल को देखते हैं हम लोग। इसको अभी साइड में रख देते हैं। चलिए अब ग्रीन पाइल को देखते हैं हम लोग, इसको यहाँ रख देते हैं, ठीक है ना गाइस। देखिए अगर मुझे कुछ क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत हुई तो मैं ओशो कार्ड से आपके सामने क्लैरिफाई भी करूँगी और उसके बाद मैं आपके सामने आपके पार्टनर्स के मैसेजेस भी पढ़ूँगी, ठीक है, चैनल मैसेजेस जो भी होते हैं। यहाँ पर ये देखिए कुछ मैंने आपके लिए अफर्मेशंस निकाली हैं और ये आपके एंजल्स के अबेंडेंस कार्ड्स हैं, ये मैं बाद में देखूँगी। साईं बाबा के भी ये मैसेजेस मैं बाद में देखूँगी। तो सबसे पहले मैं रीडिंग पे आ जाती हूँ आपके tarot कार्ड रीडिंग पे, ठीक है ना गाइस। चलिए तो सबसे पहले वाला कार्ड है फोर ऑफ कप्स। मैं आपको जॉडियक साइन भी सबके बताऊंगी। टू ऑफ पेंटिकल्स, तो ये है आपका, ये हो गया आपका water sign Cancer, Pisces and Scorpio. Pentacles हो गए आपके टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न। फिर उसके बाद आता है आपका एट ऑफ वॉन्ड्स, वॉन्ड्स हो गया आपका फायर साइंस यानी कि एरीज, लियो एंड सेजिटेरियस। फिर उसके बाद आपका आता है द हाई प्रीस्टेस कैंसर। फिर उसके बाद आता है आपका द फूल, उसके बाद आता है आपका द फूल यानी कि एक्वेरियस। एस ऑफ पेंटिकल्स यानी कि आपका फिर से earth sign Taurus, Virgo and Capricorn. Ace of pentacle, वो queen of pentacles again Taurus, Virgo and Capricorn and the world card यानी कि कैप्रिकॉर्न। मुझे यहाँ पर कैप्रिकॉर्न की बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स दिखती है, यानी कि अर्थ साइन बहुत ज़्यादा है। देखिए यहाँ पे अर्थ साइन कैप्रिकॉर्न है। ये आपके पहले मैं बेसिकली निकाल रही हूँ आपके पर्सन जो है उनकी क्या currentfeelings हैं आपको लेकर, इस रिश्ते को लेकर। आई थिंक आपको ये कार्ड्स दिख रहे होंगे फ्रेंड्स, आई होप आपको दिख रहे होंगे सारे कार्ड्स, ठीक है ना फ्रेंड्स। चलिए अब आ, मैं आपको बताती हूँ, मैंने आपको सारे जॉडियक साइन बता दिए हैं। ये बेसिकली आपके पर्सन की currentfeelings क्या है इस रिश्ते को लेकर, उसका क्लैरिफिकेशन मैं बता रही हूँ। फिर उसके बाद मैं आपको इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग ओशो कार्ड से कुछ गाइडेंस कार्ड्स भी निकालूंगी कि आपको अपनी सिचुएशन में क्या करना चाहिए, ठीक है ना। वो आप के ऊपर है बेसिकली, मैं सिर्फ मेरा काम यहाँ पे आपको गाइड करना है, वो आपके ऊपर है कि आप उसे लें या ना लें, ठीक है ना फ्रेंड। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट पाइल से।
तो फ्रेंड्स, मुझे four of cups, four of cup का कार्ड जो है मुझे कहीं ना कहीं बता रहा है कि आप दोनों के बीच में पास में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है या फिर कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं, जो कि ट्रस्ट इशू के बारे में भी बता रहा है। और आपने इस मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करने के लिए आई थिंक बहुत एफर्ट्स करे हैं, बट आपके पार्टनर ने आपकी किसी भी बात पर बिलीव नहीं करा, आपकी किसी भी ऑफ़र को एक्सेप्ट नहीं करा और आपने भी अब एफर्ट करना और अपने पार्टनर से बात करना बंद कर दिया है। इस कार्ड को देखकर मुझे लग रहा है क्योंकि आपको फील हो गया है कि आपके पार्टनर ने अपने आप को बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी में, बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी में डाल लिया है और आपके पार्टनर पास्ट के बारे में सोच सोच कर अपने आप को स्टक कर चुके हैं और उन्हीं बातों से दुखी भी हैं। देखिए कितना सैड दिखाई दे रहे हैं मुझको। फ्रेंड्स, मुझे ऐसा भी लग रहा है कि उन्होंने अपने इमोशंस जो कि आपके लिए है उन्हें वो विड्रॉ कर रहे हैं, बट जब वो अब आपको बहुत ज़्यादा, लेकिन वो आपको मिस भी बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, उन्हें कहीं ना कहीं रियलाइजेशन तो हो रहा है। इस कार्ड को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है ना। फिर उसके बाद आ जाइए टू ऑफ पेंटिकल्स पे। तो अब जो अब उनके साथ क्या हो रहा है ना कि वो टू ऑफ पेंटिकल्स को देख के वो ऐसा लग रहा है कि वो दो सिचुएशन को लेके काफ़ी जगल कर रहे हैं। पहला तो ये हो सकता है कि वो अब सिचुएशन को बहुत ज़्यादा बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना, आपसे बात करने की कोशिश करना चाहते हैं और सोच रहे हैं कि किस तरह से बातें स्टार्ट की जाए, ठीक है। और जो ये जो दूसरी साइड का ये जो है आपका, ये सिचुएशन को इग्नोर करने का लग रहा है मुझे कि वो इग्नोर कर रहे हैं और अपने आप को बहुत ज़्यादा वर्क में बिज़ी रख रहे हैं, बहुत ज़्यादा वर्क कर रहे हैं ताकि उन्हें ऐसा लगे, उन्हें खुद को ऐसा फील होने लगे कि अब सिचुएशन मेरे फुल कंट्रोल में है। तो इस कार्ड को देखकर मुझे ऐसा लग रहा है, ठीक है ना। Eight of wands, eight of wands का कार्ड मुझे बताता है कि आपके पार्टनर पहली सिचुएशन को ही फॉलो करेंगे, यानी कि वो आपसे बात करेंगे, वो आपसे बात करके चीज़ों को सॉल्व आउट करेंगे। एटलीस्ट एक बार तो वो ट्राई करेंगे, वो कम्युनिकेट करेंगे आपसे, ठीक है। आपके पार्टनर पहली सिचुएशन को ही फॉलो करेंगे, मीन्स आपके पार्टनर अब आपसे पैशनेटली बात करना चाहते हैं। वो अब आप दोनों के रिश्ते में जो भी प्रॉब्लम चल रही है ना, उन्हें सॉल्व करना चाहते हैं। ये कार्ड मूवमेंट को बताता है, ठीक है। ये कार्ड जो है आपका मोमेंट को बताता है। ये कार्ड बताता है कि आपके पार्टनर आपको कोई कॉल या मैसेज करने की भी कोशिश सोच रहे हैं, ठीक है ना, जिससे आपको भी शायद बहुत लम जिसका शायद आपको भी शायद बहुत लंबे समय से इंतज़ार था, बहुत लंबे समय से आप वेट कर रहे थे। अब आपके पार्टनर वो जो स्टैग्नेशन वाली जो एनर्जी है ना, उसको ख़त्म करना चाहते हैं, उसको कहीं ना कहीं वो ख़त्म करना चाहते हैं। अब आपके पार्टनर आपसे न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, मूवमेंट लाना चाहते हैं। इस स्ट्रक हुई हुई फीलिंग को ना, जिस जो चीज़ उन्हें अब रियलाइज़ हो रही है उसमें मूवमेंट लाना चाहते हैं, ठीक है ना। और ये मूवमेंट पॉजिटिव वे में होगा, इसका मुझे पता चलता है इस कार्ड से, द हाई प्रीस्टेस, ठीक है। इस कार्ड से मुझे इसलिए पता चलता है क्योंकि ये कार्ड बताता है इंट्यूशन को, अन, अपनी अंतरात्मा को सुनना, ठीक है ना। वो कहीं ना कहीं अपनी अब अंतरात्मा को सुन रहे हैं, अपनी आवाज़ अंतरात्मा को सुन रहे हैं, ठीक है। अब तक आप उन्हें बहुत कुछ, ठीक है ना, अब तक आप उन्हें बहुत कुछ समझाना चाह रहे थे, अपने आप से उन्हें समझाना चाह रहे थे, बट अब तक वो आपकी बात सुनना या समझना ही नहीं चाह रहे थे, ठीक है ना। बट अब उनके सामने कुछ हिडन सीक्रेट्स आए हैं। ये जो वेल है ना, इससे ये पता चलता है कि उनके सामने कुछ हिडन सीक्रेट्स आए हैं जो शायद आप उन्हें पास्ट में बताना चाह रहे थे, उन्हें समझाना चाह रहे थे, जो शायद कोई जो आप दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग का रीज़न बन गया था वो उनके सामने रिवील हो गया है या इन नियर फ्यूचर ये सब होने वाला है, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो वो उन सब चीज़ों को सॉल्व करना चाह रहे हैं किसी तरह से, उन अपनी इंट्यूशंस को, अपनी अंतरात्मा को सुन रही हैं। अब उन्हें पता चल रहा है कि काला क्या है, सफ़ेद क्या है, उन्हें सब सही गलत का समझ में आ रहा है। और वो इस बात से मुझे पता चलता है क्योंकि ये है आपका एस ऑफ पेंटिकल्स कार्ड। देखिए कार्ड जो होते हैं वो वन बाय वन एक दूसरे से चेन कर रहे हैं। यहाँ पे कितने कितने तो ये कार्ड कितने रिलेट कर रहे हैं एक दूसरे से, ठीक है ना गाइस। और इसी के साथ मुझे एस ऑफ पेंटिकल्स का जो कार्ड है वो बताता है कि अब आपके पार्टनर आपके साथ अपनी relationship की एक नई, एक हेल्दी नींव रखना चाहते हैं। वो शायद आपको कुछ ऑफ़र भी करना चाहते हैं, कोई गिफ्ट देना चाहते हैं, कुछ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। और ये न्यू बिगनिंग का कार्ड यहाँ पे हमारा श्योर हो जाता है द फूल कार्ड से। फूल कार्ड से हमें पता चलता है कि वो किसी कोई न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। सो आपके पर्सन आपके साथ कोई न्यू जर्नी स्टार्ट करना चाहते हैं, वो अपनी इनर वॉइस को सुन रहे हैं, अपनी अंतरात्मा को सुन रहे हैं, ठीक है ना। वो स्टार्टिंग करना चाह रहे हैं अब आपके साथ। अब उन्हें आप पर कहीं ना कहीं ट्रस्ट हो रहा है या फिर फ्यूचर में ऐसा होने वाला है, ऐसा हो भी सकता है, ऐसा मतलब वो अभी सोच रहे हैं, ये currentfeelings मैं बता रही हूँ आप सभी को, ठीक है। तो ऐसा वो सोच रहे हैं, ये सब वो आपको मिस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा क्वीन ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड से। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि ये सब तो सारे पेंटिकल्स के कार्ड्स आए हैं तो मैं ऐसा कैसे बोल रही हूँ कि ये आपके लिए ही हो रहा है। वो मुझे पता चलता है इस क्वीन ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड से, ठीक है ना। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड बेसिकली बताता है आपकी पर्सनालिटी के बारे में, जो वो आपके बारे में सोचते हैं। हो सकता है कि पास्ट में उन्हें आप बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करके चलते थे, बहुत ज़्यादा उनकी केयर करते थे, तो वो वो सब चीज़ें ना मिस कर रहे हैं और अब आप चाहते हैं कि आप उन्हें वैसा ही प्यार करें जैसे आप पहले करते थे। आप उन्हें एक परफेक्ट हस्बैंड और वाइफ जैसे भी हो, आप उससे रेजोनेट करें, आप उसी हिसाब से लीजिएगा, क्योंकि जेंडर स्पेसिफिक नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है ना। तो वो आपको एक मदर फिगर की तरह, मतलब एक वैसे तो हस्बैंड वाइफ की तरह समझते हैं, लेकिन जैसे आपका नेचर था ना कि एक मदर की तरह उन्हें पैम्पर करना, उन्हें प्यार करना, उनकी केयर करना, तो वो सब वो मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। और आउटकम क्या आ रहा है ना आपकी रीडिंग का, उनकी आ, मतलब उनकी जो currentfeelings का जो आउटकम आ रहा है, कंप्लीटेशन, वो कंप्लीट करना चाहते हैं, अपनी इस साइकिल को कंप्लीट करना चाहते हैं, वो वापस से एक नए रिश्ते को स्टार्ट करना चाहते हैं, ये साइकिल कंप्लीट करना चाहते हैं, ट्रैवल करके आपके पास आना चाहते हैं। हो सकता है आप लोग लॉन्ग डिस्टेंस में हो, हो सकता है कि आ, मतलब आप जियोग्राफिकली बहुत दूर हो एक दूसरे से और अभी ट्रैवल वो नहीं कर पा रहे हो, बट वो आपके पास आना चाह रहे हैं, क्योंकि इतना आपको भी पता है कि कोरोना के चक्कर में कोई भी इधर उधर ट्रैवल भी नहीं कर पा रहा है, बट उनके अंदर, उनके मन में आपके पास कहीं किसी भी तरह से भाग कर आने की फीलिंग चल रही है कि मैं किसी तरह से आपके पास आ जाए, ठीक है ना। वर्ल्ड का कार्ड बताता है कि आप और आपके पर्सन दोनों ही एक साइकिल को कंप्लीट कर रहे हैं, वो साइकिल कंप्लीट होने वाली है। अब आपके और आपके पार्टनर की लाइफ में हैप्पीनेस आने वाली है, आप दोनों की लाइफ में ये फ्लावर्स आपकी लाइफ में हैप्पीनेस आने वाली है, ठीक है। आप दोनों की लाइफ में एक दूसरे को, और ये सब चीज़ें ना आपकी लाइफ में इसलिए हुआ है ताकि आप एक दूसरे की वैल्यू कर सकें, ठीक है ना। तो एक तरह से ये कार्ड बैड फेज का एंड होने और न्यू बिगनिंग के स्टार्ट होने को रिप्रेजेंट करता है। इसके साथ ही आपकी जितना जितना भी बैड फेज था ना वो सब ख़त्म होने वाला है, ठीक है ना। इस कार्ड से मुझे ये पता चलता है। चलिए अब मैं इसके साथ ही आपको बताती हूँ कि आपको आई थिंक उनकी currentfeelings तो समझ में आ गई होगी। अब आपको उसके अकॉर्डिंग देखना है कि अब आपको क्या डिसीज़न लेना है, ठीक है ना। अब मैं आपको ओशोज कार्ड से उसका गाइडेंस निकाल के बताऊंगी, ठीक है ना। यहाँ पर मैं सिर्फ तीन कार्ड्स निकालूंगी, उनसे मैं आपको बताऊंगी कि आपके लिए यूनिवर्स आपको क्या गाइड कर रहा है। उनकी फीलिंग्स अभी तक के लिए तो यही हैं, ठीक है ना गाइस। इतने सारे कार्ड्स एक साथ नहीं लूँगी, वन बाय वन मैं कार्ड्स लूँगी।
ये मैंने कर लिए हैं शफल और let's see. Wow, the lovers, soulmate connection possibility है। ओ my God, the world का कार्ड फिर से आया है एंड द पॉसिबिलिटी। तो गाइस इन सबको देखकर तो आपके लिए गाइडेंस आपको खुद भी समझ में आ गया होगा, मुझे इतना क्लियर करने की भी ज़रूरत नहीं है, पर स्टिल मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पे यूनिवर्स भी आपको यही गाइड कर रहा है कि ये आपका एक सोलमेट कनेक्शन है और आपकी जो साइकिल है वो कंप्लीट होने वाली है और ये इस रिश्ते की फिर से फिर से न्यू स्टार्ट होने की पॉसिबिलिटी भी यहाँ पर आपको यूनिवर्स बता रहा है। और देखिए डिसीज़न आपका है बेसिकली, मैं सिर्फ यहाँ पे आपको गाइड कर रही हूँ कार्ड्स के थ्रू, और इतने सारे लोग ये रीडिंग देखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको आपकी सिचुएशन के अकॉर्डिंग देखिए आपको पता होगा और ज़्यादा बेहतर, लेकिन यहाँ पर आपके लिए यूनिवर्स यही गाइड कर रहा है कि ये एक सोलमेट कनेक्शन है, तो आपको आई थिंक wait करना चाहिए और इतने टाइम आपको पॉजिटिव रहना चाहिए, अपने वर्क पर ध्यान देना चाहिए और सब कुछ ठीक हो जाएगा, इसी चीज़ पर फोकस करना चाहिए, ठीक है ना। अब मैं पहले अब आपको बताती हूँ कि साईं बाबा आपको क्या गाइड कर रहे हैं। साईं बाबा का पहले है धारणाएँ ना बनाइए। पहला है धारणाओं तथा अनुमानों से आपका मन मुक्त रखिए। तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत शायद आप इतने नेगेटिव हो रहे हैं ना, काफ़ी चीज़ें ओवर थिंक कर रहे हैं, और इसीलिए साईं बाबा आपको ये मैसेज देना चाह रहे हैं कि कुछ भी नेगेटिव मत सोचिए, क्योंकि अगर आप कुछ गलत नेगेटिव सोचेंगे ना वो मैनिफेस्ट हो जाएगा, तो कोई भी धारणाएं ना बनाइए। दूसरा आया है दृढ़ बनिए, ठीक है ना। हमारा केवल अच्छा होना पर्याप्त नहीं है, दृढ़ और निश्चयी बनिए। सेकंड थिंग है कि क्या होता है ना कि हम जब सिचुएशन ख़राब हो होने लगती है, हम बहुत ज़्यादा गलत सोचने लगते हैं, बहुत ज़्यादा मतलब क्या कह सकते हैं आप कि बहुत ज़्यादा डाउन होने लगते हैं। तो आप इतना डाउन मत होइए, आप दृढ़ बनिए, इस सिचुएशन को आप पार कर जाएंगे, ठीक है ना। आपके पर्सन आपके पास आ जाएंगे, तो इतना ज़्यादा वरी नहीं हुई। पीड़ा, पीड़ा से होकर गुजर कर ही महानतम आत्माएं अधिक उत्तम होती हैं, उन्नत होती हैं। सी देखिए, आपको साईं बाबा भी यही बता रहे हैं कि पीड़ा, जो आपको ये पीड़ा हो रही है, ये द वर्ल्ड कार्ड दो बार आपके पास द वर्ल्ड कार्ड आ रहा है, ये यही बता रहा है कि ये आपको एक दूसरे की वैल्यू समझाने के लिए, आपको उनकी उनको आपकी वैल्यू समझाने के लिए ही आपके साथ ऐसा हुआ है। अगर ऐसा नहीं होता तो शायद आप एक दूसरे को वैल्यू ही नहीं कर रहे थे कि उनका आपकी लाइफ में और आपका उनकी लाइफ में क्या वैल्यू है, ठीक है ना। चलिए अब ये जो कार्ड है ये है आपके एंजल्स क्या एबंडेंस आपको दे रही हैं, ठीक है। पहला है dreams of abundance. Wow, as you sleep God, your angels and your higher self are giving you divinely guided ideas, answers and solutions. Be sure to record your dreams in a journal because they contain valuable insight that will help you manifest your desires into reality. तो यहाँ पर आपको एंजल्स बता रही है कि आपको अपने ड्रीम्स पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है, चाहे आप उन्हें किसी जर्नल में लिखें, किसी डायरी में लिखें और उन पे वर्क कीजिए, ठीक है। हो सकता है आपको कोई साइन भी दिख रही हो, triple one, triple two, triple three, आपको मून बार बार दिख रहा हो, तो आपको ध्यान रखना है कि एंजल्स आपसे क्या कहना चाह रहे हैं। आप उन्हें देखिए, समझिए और उन पर काम कीजिए, ठीक है ना। ड्रीम्स ऑफ अबेंडेंस। फिर उसके बाद आता है obstacles and blocks are lifted, all your good personal work and your positive energy shift have overcome previous obstacles and blocks are lifted away. Stay centered in gratitude to ensure that your flow of abundance continues. तो यहाँ पर देखिए फिर से आपको के लिए यही बात बताई जा रही है कि आप जो है ना नेगेटिव मत सोचिए, ग्रेटिट्यूड कीजिए, ग्रेटिट्यूड की प्रैक्टिस कीजिए। उससे क्या होगा ना, आपके जितने भी अबेंडेंस होंगे, ब्लॉकेजेस सारे दूर चले जाएँगे और जितने अबेंडेंस है वो आपके पास आएँगे। तो आप उन ब्लॉकेजेस को हटाने के लिए ग्रेटिट्यूड की प्रैक्टिस कीजिए और पॉजिटिव रहने की कोशिश कीजिए। ये है देखिए, ये है आपके अफर्मेशंस जो आपको अफर्म करते रहना है, क्योंकि कई बार होता है हम इतने नेगेटिव हो जाते हैं ना सिचुएशन को लेकर कि हम पॉजिटिव बोलना, पॉजिटिव सोचना ही भूल जाते हैं। तो ये तीन मैंने एक अफर्मेशन निकाली है, आप इन्हें कहीं नोट डाउन भी कर सकते हैं ताकि आप इन जब भी नेगेटिव माइंड में चले ना तो आप इन सबको रिपीट करना स्टार्ट कर दें, ठीक है। ये आप ही के लिए मैंने स्पेशली आप ही के लिए बनाई है ये। Abundance and love flow from me. First one की जो अबेंडेंस है वो फ्लो कर रहा है, लव फ्लो फ्रॉम मी, मेरे से ही फ्लो कर रहा है, ये आपके लिए अबेंडेंस आई है। दूसरा आया है I love that my relationship is becoming more romantic every day. हो सकता है आप इतना नेगेटिव सोच रहे हैं, इसीलिए आपके लिए अफर्म आया है कि आप अपने relationship जो है वो रोमांटिक हो रहा है एवरी डे। आपका जो आप ये सोचना कि ख़त्म हो गया है, सब चीज़ें बर्बाद हो गई हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ है। आप रोज़ ही इस चीज़ का अफर्म कीजिए कि मेरा जो relationship है वो डे बाय डे रोमांटिक होता जा रहा है, ठीक है, ये आप अफर्म कीजिए। And third one, I have a wonderful partner and we are both happy and at peace. तो कितना इजी है अफर्म, आपको सिर्फ अफर्म करना है कि मेरा I have a wonderful partner, कि मेरा एक, मेरे पास एक बहुत ब्यूटीफुल पार्टनर है। आप उसका नाम भी इसमें ऐड कर सकते हैं और हम दोनों बहुत शांति से और खुशी से रह रहे हैं, ठीक है ना। ये तीन अफर्म आप कहीं नोट डाउन कर लीजिए, आपके बहुत काम आएगा। जब भी, भी आप नेगेटिव हों आप प्लीज़ इनको रिपीट कीजिएगा ताकि वो नेगेटिविटी आपके माइंड से चली जाए, ठीक है ना। चलिए अब मैं आपके पर्सन के जो है आपके पार्टनर जो हैं उनके मैसेजेस पढ़ती हूँ, क्या आपके लिए वो मैसेजेस कर रहे हैं। मैं यहाँ पे बेसिकली सिक्स कार्ड्स निकालूंगी आपके लिए, ठीक है ना। चलिए देखते हैं कि वो क्या कहना चाहते हैं आपसे। इतने सारे एक साथ नहीं निकालूंगी, ये सब मैं नहीं लूँगी। अभी मेरे पास one, sorry, three cards, four and five, एक कार्ड और निकालती हूँ मैं आपके लिए। गाइस आपको अगर मेरी रीडिंग रेजोनेट करती करी है और अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस करना ना भूलिए और लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आती है, ठीक है ना गाइस। चलिए तो ये आए हैं आपके पर्सन के messages. I had no choice. हो सकता है देखिए उन्होंने यहाँ पे भी वो जगल कर रहे हैं, हो सकता है पास्ट में भी आ, किसी चीज़ जिस चीज़ के लिए आप आपके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ है उसके लिए वो कह रहे हैं कि आई हैड नो चॉइस। तो हो सकता है आप उनके सामने कोई ऐसी सिचुएशन आई हो कि वो चूज़ ना कर पाए हो। हो सकता है फैमिली और आपके बीच में, अपने वर्क और आपके बीच में, या अपने मतलब अपने कैरियर को लेकर और आपके बीच में वो मतलब चूज़ ना कर पाए हो, तो वो इसीलिए आपसे बोल रहे हैं कि sorry I had no choice, ठीक है। फिर उसके बाद है I I care a lot about you, but वो आपकी बहुत ज़्यादा केयर करते हैं, जैसे आप यहाँ पे उनकी केयर करते थे। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स कार्ड आया है, सेम वो भी आपकी बहुत केयर करते हैं। हो सकता है वो जताते नहीं हैं, लेकिन वो मन ही मन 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 ही मन में, दिल ही दिल में आपकी बहुत केयर करते हैं। Third one is I know you are the one. वो जानते हैं कि आप ही ओनली एक हैं। और सी वो क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड भी यही बता रहा है कि वो आपको एज ए हस्बैंड मटेरियल या वाइफ मटेरियल वो उस तरह से ही आपको देखते हैं। तो वो यही बोल रहे हैं I know you are the one, ठीक है ना।
फिर उसके बाद आता है I am working on myself तो वो अपने आप पर वर्क कर रहे हैं, जो चीज़ें उन्होंने बिगाड़ी थी वो उन्हें सही कर रहे हैं, अपने आप पे भी वर्क कर रहे हैं, इंट्यूशनली सुन रहे हैं अपने आप को, ठीक है। तो वो वर्क कर रहे हैं। मिसअंडरस्टैंडिंग जो हुई थी, जितने भी आप में इश्यूज आए थे उन सब पे वर्क कर रहे हैं। Just give me another chance, तो इसीलिए वो आपसे दोबारा चांस मांग रहे हैं कि मैं वर्क कर रहा हूँ और मुझे एक चांस दो। तो I think आपको देना चाहिए, आपको wait करना चाहिए। You are my soulmate, अरे बाप रे, अगेन देखिए ना आप, सोलमेट, द लवर्स का कार्ड आया था, सोलमेट का कार्ड आया था, और वो भी वो, वो भी शायद इस बात को जानते हैं कि हम दोनों एक सोलमेट हैं, आप दोनों एक सोलमेट हैं। You are my soulmate, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो ये थी आपकी रीडिंग। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आती है और आपसे रेजोनेट करती है, आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, और इसी के साथ मेरे साथ बने रहिए। Tata, bye bye. Hello guys, तो आ जाइए सेकंड पाइल पर, जिन्होंने ये येलो बुद्धा चूज़ किया था, तो उनकी रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। चलिए मैं इसको यहाँ रख देती हूँ। तो ये हैं आपके tarot कार्ड्स जो मैं अभी पढ़ूंगी आपके। ये साईं बाबा के गाइडेंस है आपके लिए, एंजल्स की क्या क्या अबेंडेंस है आपके लिए, एंड द अफर्मेशंस, ये सब हम आपके बाद में पढ़ेंगे। पहले हम आपकी रीडिंग पे आ जाते हैं, यानी कि tarot कार्ड्स पे। तो सबसे पहले आता है आपका द हर्मिट कार्ड। हर्मिट है आपकी, मैं ज़ोडिएक साइन आपको सब पहले बताती रहूँगी, फिर उसके बाद मैं एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है ना गाइस। तो सबसे पहले द हर्मिट यानी कि वर्गो एनर्जी हो गई। फिर उसके बाद है आपकी द सेवन ऑफ कप्स यानी कि water energy, Cancer, Pisces and Scorpio. Two of swords हो गई आपकी एयर साइंस यानी कि Gemini, Libra and Aquarius. Strength हो गई आपकी लियो की एनर्जी। एस ऑफ कप्स हो गई आपकी वाटर एनर्जी यानी कि Cancer, Pisces and Scorpio. The Emperor, the Emperor है आपकी एरीज की energy. King of Pentacles, King of Pentacles हो गई आपकी Taurus, Virgo and Capricorn. And Temperance, Temperance हो गई आपकी यहाँ पे सेजिटेरियस की एनर्जी यानी कि फायर साइन, ठीक है ना गाइस। तो मैं आपको पहले यहाँ पे आपके पर्सन की सारी करंट एनर्जी बताऊंगी कि, कि क्या वो इस रिश्ते को लेकर, आपको लेकर सोचते हैं। फिर उसके बाद मैं ओशोस कार्ड से आपको बताऊंगी कि आपको क्या इस सिचुएशन में करना चाहिए, शुड I wait और move on, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो सबसे पहले आ जाते हैं आपके पर्सन की, पार्टनर की currentfeelings क्या है। पहले तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आपके जो पर्सन हैं वो काफ़ी कंट्रोलिंग नेचर के हैं। वो आप पर पहले जैसा कंट्रोल रखना चाहते हैं, जैसे हो सकता है उन्होंने पास्ट में भी वो आप पे काफ़ी कंट्रोल रखते हों, ठीक है ना। और वो काफ़ी प्रैक्टिकल भी हैं, इसीलिए वो लव की सिचुएशन को भी लॉजिक से लेकर चल रहे हैं। अभी वो अपनी जो जो यहाँ पे इमोशनली उन्हें काम करना चाहिए उसकी जगह वो लॉजिक से लेकर चल रहे हैं। अपने आप से चाह रहे हैं कि आप उनके रूल्स जो उन्होंने बना रखे हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस जो उन्होंने बना रखे हैं, उसके अकॉर्डिंग चलो आप, ठीक है ना। और वो आपको लीड करना चाहते हैं, मतलब एक तरह से वो चाहते हैं कि जैसा आपने कहा वो आप उन्हीं के अकॉर्डिंग चलो, आपको बिल्कुल। पर लेकिन उसके अलग एक चीज़ ये भी है ना कि वो आपको डिफेंड भी बहुत करते हैं, वो आपकी केयर भी बहुत करते हैं। उनका ये तो उनका नेचर ही है जो शायद कोई चेंज नहीं कर सकता, वो शायद खुद भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन वो आपकी केयर बहुत करते हैं, आपको डिफेंड करके बहुत चलते हैं। अगर इस सिचुएशन में ऐसा हुआ तो मुझे लग रहा है कि अ, अगर आपसे रेजोनेट करे तो आप मुझे बताइएगा गाइस, ठीक है ना। तो क्या कहते हैं, ये भी हो सकता है कि उनके वो जैसा ये सब जो करते हैं ना, तो हो सकता है कि उनकी फैमिली में भी ऐसा ही हुआ हो उनके साथ, आई मीन कोई फादर हो जो या कोई अंकल वगैरह हो जो जिन जिनका सेम नेचर ऐसा ही हो और वो सेम वो आप पर अप्लाई करते हैं, ठीक है ना। तो ये भी हो सकता है कोई कंट्रोलिंग नेचर की एनर्जी भी मुझे दिखाई दे रही है, कोई फादर फिगर भी हो सकता है जो उनको बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके चलता है और शायद वही नेचर उनमें भी आई है कि वो आपको बहुत ज़्यादा कंट्रोल करके चलते हैं, ठीक है ना। तो आपके पार्टनर के तो मुझे अभी यही फीलिंग्स दिख रही है। फिर उसके बाद आते हैं द हर्मिट कार्ड। तो ये कार्ड मुझे बताता है कि आप दोनों ना नो कांटेक्ट की सिचुएशन में हैं, ठीक है। और मतलब आपकी बात हो ही नहीं रही है। हो सकता है उन्होंने आपको ब्लॉक कर दिया हो, आपने उन्हें ब्लॉक कर दिया हो। अगर ब्लॉक भी नहीं करा है तो आप लोग एक दूसरे से बात तो बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, जिसके वजह से ना आप भी सैड नहीं है, आपके पार्टनर भी बहुत ज़्यादा सैड है। ऐसा नहीं है कि इस बात ना करने का इफ़ेक्ट सिर्फ आप पे पड़ रहा है, आपके पार्टनर पे भी बहुत ज़्यादा इसका इफ़ेक्ट पड़ रहा है, ठीक है। और गाइस वो कहीं ना कहीं होप भी रखे हुए हैं। ये स्टार कार्ड मुझे बत, ये स्टार मुझे बताता है कि वो भले आपसे बात ना कर रहे हो पर वो आपको डिफेंड करके बहुत चलते हैं ना, तो वो आप पे आपसे होप भी बहुत ज़्यादा रख रहे हैं, ठीक है। उन्हें होप है कि ये सब चीज़ें जो भी सिचुएशन चल रही है ना कि वो सब सही हो जाएगी, इन फ्यूचर ये सब चीज़ें सही हो जाएंगी। तो आपके पार्टनर ने तो आपसे डिस्टेंस बना ली है, ठीक है। मुझे ये तो दिख रहा है कि वो बात नहीं कर रहे हैं, वो चा पर वो साथ में ना होप जो रख रहे हैं वो ये चाह रहे हैं कि आप ये सब चीज़ें मतलब आप उनसे बात करें, आप सिचुएशन को हैंडल करें, आप ही जो स्टेप लें वो आप ही लें। वो वो उनका नेचर है ना ऐसा, इस वजह से ऐसा हो रहा है। तो वो ये चाह रहे हैं कि जो भी हो वो आप करें और वो कुछ ना करें, ठीक है। इस सिचुएशन में मतलब सही करना है लेकिन भाई हमें स्टेप नहीं लेना है, वो इनकी एनर्जी अभी मुझे दिखाई दे रही है, ठीक है।
हो सकता है ये आपकी एनर्जी हो, मतलब एनर्जीज तो यहाँ पे चेंज करती रहती हैं, आपकी और आपके पर्सन के बारे में ही मैं पढ़ रही हूँ, रीड कर रही हूँ, तो हो सकता है ये एनर्जी आपकी भी हो सकती है, ठीक है। तो आपके पार्टनर को ना अभी रियलाइजेशन भी नहीं हो रहा है कहीं ना कहीं, वो तभी तो वो इस सिचुएशन को ये नहीं चाह रहे हैं कि वो खुद भी एफर्ट करें, आपसे ही सभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो हो सकता है उन्हें कहीं ना कहीं रियलाइजेशन भी नहीं है, तो इसीलिए वो इतना <clears throat> wait भी कर रहे हैं। पर वो क्या है ना, अभी वो बहुत अकेला रहना भी पसंद कर रहे हैं, उन्हें ना किसी के साथ रहना, किसी की कंपनी, शायद वो इन पास्ट वो रहते हो, उनको उनका ऐसा नेचर हो, लेकिन अभी के लिए तो वो बिल्कुल अलग अलग थलग रहना चाह रहे हैं, बिल्कुल अकेला रहना चाह रहे हैं। और वो ना अपनी सिचुएशन के बारे में किसी से डिस्कस भी कर रहे हैं, किसी बड़े से डिस्कस कर रहे हैं। शायद ये कोई जो फादर फिगर जो मैं आपसे कह रही थी ना कि है, वो खुद उनकी भी ऐसी नेचर है और उनकी लाइफ में भी कोई फादर फिगर है, तो हो सकता है कि वो उनसे उस चीज़ की हेल्प ले रहे हैं, उनसे गाइड कर रहे हैं। अब ये चीज़ है कि ये जो फादर फिगर है उनकी लाइफ में, ये इन्हें किस वे में ले जा रहा है, मतलब पॉजिटिव में आपकी साइड में लेके जा रहा है या अलग लेके जा रहा है, ये हमें आगे पढ़ना है। फिर उसके बाद आता है ये सेवन ऑफ कप्स का कार्ड। सेवन ऑफ कप का कार्ड मुझे दिखाता है कि आपके पर्सन के पास पास्ट में बहुत सारी चॉइसेस थी, ठीक है ना। तो जो उनके पास पास्ट में चॉइसेस थी, शायद जिसकी वजह से उन्होंने आपको, आपको एक साइड रखकर इन चॉइसेस को देखना ज़्यादा पसंद करा, इन ऑप्शंस को देखना ज़्यादा पसंद करा। अब ये ऑप्शंस क्या हो सकते हैं? ये ऑप्शंस इनके फाइनेंशियल इश्यूज भी हो सकते हैं, इनकी फैमिली भी हो सकती है, इनका कैरियर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है ये, क्योंकि इतने सारे ऑप्शंस थे उनके पास, तो उन्हें उस टाइम पे आपकी वैल्यू ना दिखकर ये सब चीज़ें दिखी। तो पास्ट में हो सकता है उन्होंने इन सभी चीज़ों की वजह से आपको छोड़ दिया हो, या फिर आपको भी एक साइड रख दिया हो और अपने, अपने इन ऑप्शंस को तलाशना स्टार्ट कर दिया हो। लेकिन अभी की कंडीशन क्या है, टू ऑफ सोर्ड्स की दिख रही है। अब वो सिर्फ दो एनर्जीज में फंसे हुए हैं, ठीक है ना। ये एनर्जीज आप हैं, एक साइड तो हंड्रेड परसेंट आप है, लेकिन दूसरी साइड क्या है ये हम डिस्कस करेंगे कि क्या है। तो एक साइड आप इस वजह से हैं, आप बोलेंगे कि आप कैसे कह सकते हैं कि हाँ मैं एक साइड हूँ, ठीक है ना। वो मुझे पता चलता है इस कार्ड से, इमोशंस का कार्ड जो आपको लेकर है, ठीक है ना। इमोशनली वो आपसे अटैच्ड है और अभी भी वो आपको ऑफ़र करना चाहते हैं और अभी भी वो उस चीज़ के लिए स्ट्रेंथ जुटा रहे हैं और वो एक दिन जुटा लेंगे, हंड्रेड परसेंट जुटा लेंगे, ठीक है ना। तो एक साइड तो आप उनके हैं, लेकिन दूसरी साइड क्या है, दूसरी साइड उनकी फैमिली भी हो सकती है, दूसरी साइड उनका फाइनेंशियल भी हो सकता है, दूसरी साइड कुछ भी हो सकता है गाइस, ठीक है ना।
उनका फैमिली हो सकता है, उनका कैरियर हो सकता है, उनका फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है ना, जिसके लिए उन्होंने पास्ट में आपको छोड़ा था। लेकिन अभी वो क्या है, वो सेवन सेवन ऑप्शंस में नहीं स्टक है। जहाँ पे आपको उन्होंने छोड़ दिया था ना, जिन ऑप्शंस की वजह से उन्होंने छोड़ दिया था, अभी उन ऑप्शंस में से सिर्फ एक ऑप्शन है, वो फैमिली भी हो सकती है, वो फाइनेंस या कैरियर भी हो सकता है, जैसे आपको जो रेजोनेट करे वो भी हो, वो आप लीजिएगा, ठीक है ना। <clears throat> अभी उनके पास दो ऑप्शंस हैं, अभी वो दो ऑप्शंस में बहुत ज़्यादा स्टक हैं, इसीलिए वो अपने फादर फिगर से शायद गाइडेंस भी ले रहे हैं, कुछ एडवाइस ले रहे हैं, ठीक है ना। तो वो बहुत ज़्यादा स्टक हैं। टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी मुझे ये दिखा रही है। फिर उसके बाद आता है स्ट्रेंथ कार्ड। स्ट्रेंथ यानी कि दुर्गा कार्ड, ये मैं इसको दुर्गा कार्ड बोलती हूँ बेसिकली। तो ये कार्ड जो है मुझे बताता है, स्ट्रेंथ का कार्ड मुझे बताता है कि आपके पार्टनर जो है ना अपनी सिचुएशन को लेके काफ़ी पेशेंस बनाए रखे हैं, ठीक है ना। ये कार्ड मुझे बताता है पेशेंस का, वो वो हिम्मत दिखा रहे हैं, लेकिन कैसे दिखा रहे हैं, पेशेंसली इस चीज़ को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, और वो कहीं ना कहीं ना उनकी विल पावर बहुत स्ट्रॉन्ग है, शायद इसी वजह से ना वो आपको दिखा नहीं रहे हैं, जता नहीं रहे हैं, इतने हर्मिट मूड पर बैठे हुए हैं, उन्हें बात भी करनी है पर वो आपका वेट कर रहे हैं। तो उन्होंने उनकी विल पावर, उनकी उनका पेशेंसली वो इस सिचुएशन को हैंडल कर रहे हैं और वो वेट कर रहे हैं आपका, ठीक है ना। तो ये स्ट्रेंथ का कार्ड मुझे दिखाता है कि उन्होंने अपनी विल पावर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर रखी है, बहुत ज़्यादा पेशेंसली आपका वेट कर रहे हैं, आपके फ़ोन कॉल का, आपका तो या इस सिचुएशन को हैंडल करने का। क्योंकि प्रॉब्लम क्या हो रही है ना, वो ऑप्शंस में से चूज़ नहीं कर पा रहे हैं। एक तरफ आप हैं, आपका इमोशन से भरा प्याला उनके हाथ में है, एक तरफ उनकी फैमिली है, फादर फिगर है, एक तरफ उनका कैरियर एंड फाइनेंसेस है। तो इन सब चीज़ों के बीच में वो अटके पड़े हैं, उन्हें नहीं समझ में आ रहा है और इसीलिए वो इतना ज़्यादा स्ट्रेंथ भी ले रहे हैं, बहुत ज़्यादा पेशेंसली सब चीज़ों को ऑब्जर्व कर रहे हैं, सब चीज़ों को समझ रहे हैं किस तरफ मुझे जाना चाहिए, बहुत विल पावर स्ट्रॉन्ग कर रखी है, शायद और औरों से एडवाइस भी ले रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन सिचुएशन को वो हैंडल कर लेंगे, ठीक है ना। टेम्परेंस का कार्ड मुझे बताता है कि वो इस सिचुएशन को ना हैंडल कर लेंगे। वो कैसे कर लेंगे, वो प्रॉब्लम को बैलेंस करने की जो बैलेंस जो है ना, वो वो बैलेंस जो अभी नहीं कर पा रहे हैं, इन फ्यूचर वो कर लेंगे। अभी तो यहाँ पे बैलेंस की कमी है, कोई एक तो, तो बहुत ज़्यादा दे ही दे जा रहा है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ कर रहा है, बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट कर रहा है, पर दूसरा क्या है ना कि वो दूसरा बिल्कुल भी कर नहीं रहा है या कर भी रहा है तो बहुत मतलब एक relationship को चलाने के लिए जो बैलेंस चाहिए ना दोनों साइड से, वो नहीं हो पा रहा है इस रिश्ते में लेकर। बट कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि आपके पा और आपके पार्टनर भी बहुत कंफ्यूज अभी की सिचुएशन में तो बहुत चल रहे हैं, लेकिन जिस तरह से वो स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं ना, पेशेंसली इस सिचुएशन को हैंडल कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि वो ये सब चीज़ें कर लेंगे। अगर उन्हें रिकनसाइल करना है तो एफर्ट तो देखिए उन्हें भी लगाने पड़ेंगे और आपको भी लगाने पड़ेंगे, तभी इक्वल गिव एंड टेक वाली कंडीशन आएगी और तभी आप दोनों का रिकनसाइल होगा, ठीक है ना। अभी तो उनकी फीलिंग्स के लिए तो मैं यही आपको बता सकती हूँ, और वो अभी तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम मतलब क्लियरिफिकेशन भी नहीं हो पा रहा है उनका, वो कहीं ना कहीं कंफ्यूज्ड हो रहे हैं, बैलेंस करने की तो कोशिश कर रहे हैं अपने फैमिली में, अपने आप में, अपने फाइनेंस को लेकर, बट वो कर नहीं पा रहे हैं, ठीक है ना। चलिए अब मैं अब मैं देखती हूँ कि आपको इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए, ठीक है ना। मैं ओशोज कार्ड्स के थ्रू आपको बताने जा रहे बताऊंगी। मैं यहाँ पे तीन कार्ड्स निकालूंगी कि आपको इस कंडीशन में क्या करना चाहिए, और मैं वन बाय वन एक कार्ड एक एक करके कार्ड निकालूंगी। तीन कार्ड्स चार कार्ड्स एक साथ गिरे तो मैं उन्हें नहीं लूँगी, ठीक है ना। चलिए लेट्स स्टार्ट। कि मेरे व्यूअर्स को इतने सारे मैं नहीं लूँगी, मेरे व्यूअर्स को क्या करना चाहिए, उन्हें wait करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। और ये गाइस एक general reading है, तो आप ठीक है ना, तो आपको पता ही है कि general readings hundred percent accurate मतलब हर किसी को रेजोनेट नहीं करती है, ठीक है ना। तो आप इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान में रख के चलिएगा। आपको कुछ गाइडेंस मिली मेरी साइड से तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और आपको ऑर्डिनरीनेस मोमेंट टू मोमेंट, मुझे लग रहा है ना कि यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं अपने फाइनेंसेस पे आपको भी वर्क करना चाहिए। इस सिचुएशन को अभी जैसा है ना वैसा छोड़ देना, इतने सारे नहीं लूँगी, जैसा है वैसा छोड़ देना चाहिए। अभी तक तो मुझे यही लग रहा है आपके पर्सन तो स्टक है, टर्निंग इन मेडिटेशन, अपनी अंतरात्मा को आपको भी सुनने की बहुत बहुत ज़रूरत है, यानी कि ठीक है ना गाइस। तो ये आया है आपकी रीडिंग में ordinariness, moment to moment and turning in. तो गाइस मुझे लगता है कि आपको ना आ, wait नहीं करना चाहिए, आपको ना मोमेंट टू मोमेंट चलना चाहिए और आगे बढ़ जाना चाहिए। आपको अभी ना अपने अपनी हीलिंग करने की बहुत ज़रूरत है। तो मुझे यहाँ पर यही लगता है कि आपको अभी के लिए तो मोमेंट टू मोमेंट चलना चाहिए, जैसा फ्लो चल रहा है ना उसी के अकॉर्डिंग चलना चाहिए, अपनी हीलिंग करनी चाहिए, अपने फाइनेंस पे बहुत ज़्यादा वर्क करना चाहिए, ठीक है ना। तो अभी के लिए तो आपको यही गाइडेंस दी जा रही है यूनिवर्स की साइड से। चलिए देखते हैं साईं बाबा क्या कहना चाहते हैं। पुनरावृत्ति, जब तक सबक ना सीखें तब तक इस जीवन में उन्हीं घटनाओं की पुनरावृत्ति होती रहेगी। तो हो सकता है ये जो आपके साथ ये जो सिचुएशन हुई है वो आपको कुछ सिखाने के लिए हुई है, और अगर आपने वो चीज़ नहीं सीखी ना तो फिर वो चीज़ें रिपीट होती चली जाएंगी। यहाँ पर साईं बाबा आपसे ये कह रहे हैं, कृपा अपने आत्मा के स्तर पर चुनी हुई जीवन योजना को ईश्वरीय कृपा समझें और स्वीकार कीजिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको बोल रहे हैं बाबा कि ये सब जो भी कुछ हो रहा है ना उसे आप एक्सेप्ट कीजिए और उसे बाबा का एक गिफ्ट की तरह समझिए कि वो कुछ सिखाने के लिए आपको ऐसा किया जा रहा है, क्योंकि बुरा वक्त हमेशा कुछ सिखाने के लिए ही आता है, ठीक है ना। फिर उसके बाद आता है आकर्षण का नियम। आप एक चुंबक की तरह बनिए और आप जो चाहते हैं उसे अपनी ओर आकर्षित कीजिए, ठीक है ना। यहाँ पर बाबा आपको मैनिफेस्ट करने के लिए कह रहे हैं कि अगर आप अपने लिए कुछ अच्छा मैनिफेस्ट करेंगे तो आपके लिए अच्छा ही होगा, ठीक है ना। शायद यही आपको सीखना है, यहाँ पे इक्वल गिव एंड टेक देना है आपको, दोनों को ही इक्वल एंड गिव एंड टेक देना है। ऑर्गेनाइज फॉर सक्सेस, तो यहाँ पर do not let the world organise intimidate you as it is simply a way for you to ensure, ensure clarity of purpose. Organizing your thoughts, your reports, your living and work space and your finances will help you know and plan your next action steps. तो यहाँ पर ना आपको बाबा भी आपको यहाँ पे अबेंडेंस, एंजल अबेंडेंस भी आपको यही बता रहे हैं। एंजल की तरफ से अबेंडेंस भी आपकी यही है कि आपको अपने आप को सक्सेस की ओर बढ़ाना है। यहाँ पे आपको मूव, move on करना पड़ेगा और अपने लिए कोई नया रास्ता ढूंढना पड़ेगा। Cooperation instead of competition. What's yours is yours and no one can take it from you. There is no need to complete as there is an abundance for all. You have complete access to unlimited abundance for yourself and to share with others. तो ये आपको बोला जा रहा है कि जो आपका है वो आपका ही रहेगा, कोई आपसे उसे छीन नहीं सकता। जैसे कि आप अगर ये पर्सन आपके हैं तो आपकी लाइफ में हंड्रेड परसेंट आएंगे, ठीक है ना, कोई उसे आपसे छीन नहीं सकता। उसके लिए आप एक जगह पर बैठे मत रहिए, स्टक मत होइए। उसके लिए आप बढ़िए, सक्सेस की ओर बढ़िए, अपने फाइनेंस की तरफ बढ़िए, मोमेंट टू मोमेंट वर्क कीजिए और अपने फाइनेंस की तरफ बढ़िए। चलिए देखते हैं आपके लिए आज के क्या अफर्मेशंस आए हैं। I deserve to loved, ठीक है ना। ये आपको बता रहे हैं कि आप प्यार डिज़र्व करते हैं, ठीक है ना। क्योंकि क्या होता है कि इतनी बेकार कंडीशन में आके आप, हो सकता है भगवान भी, बा, बाबा भी आपको यही बताना चाह रहे हैं कि आप अपने आप से प्यार करना भूल रहे हैं और आप डिज़र्व करते हैं प्यार करना, प्यार पाना, ठीक है ना। तो फिर सेकंड है I close my eyes, think positive thoughts and breathe goodness in and out. तो जैसे आप देखें कितने रिलेट कर रहे हैं, I don't know how. Turning in का भी यही बता रहा है और आपकी अफर्मेशन भी यही आई है कि आपको मेडिटेट करना चाहिए और हर एक थॉट, हर एक ब्रीथ इन एंड आउट के साथ आपको पॉजिटिव सोचना है। आपको आपकी अफर्मेशन भी यही आई है और आपको गाइडेंस भी यही दी गई है कि आप मेडिटेट कीजिए। I love myself, I believe in myself and I support myself. कितना ब्यूटीफुल है कि आपको अपने आप से प्यार करना पड़ेगा, अपने आप पर विश्वास करना पड़ेगा और अपने आप को सपोर्ट खुद करना पड़ेगा। ये आपकी अफर्मेशंस है। ये तीनों अफर्मेशंस आप कहीं भी नोट डाउन कर सकते हैं। तो गाइस ये थी सेकंड पाइल की रीडिंग। चलिए गाइस अब हम देखते हैं आपके पर्सन के क्या मैसेजेस हैं, क्या वो आपसे कहना चाहते हैं, ठीक है ना। चलिए आ जाइए आपके पर्सन। मैं यहाँ पे छः कार्ड निकालूंगी। अगेन यहाँ पे इतने सारे एक साथ नहीं लूँगी, वन बाय वन। गिर गए हैं। मुझे बस दो कार्ड और चाहिए और वो मेरे काफ़ी सारे एक साथ आ गए हैं। चलिए मैं ले लेती हूँ, ठीक है ना। थ्री कार्ड्स आए हैं, वन टू एंड थ्री। चलिए तो देखते हैं कि आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं। यहाँ पे मेरे पास सेवन कार्ड्स आ गए हैं। चलिए देखते हैं।
फर्स्ट आया है प्लीज़ डोंट इग्नोर मी। शायद आप उन्हें इग्नोर कर रहे हैं और वो चीज़ उनसे देखी नहीं जा रही है, तो वो आपसे कह रहे हैं कि please don't ignore me, don't worry about who wants me because I want you. <laughs> देखिए वो आपसे कितना प्यार करते हैं, वो भी आपसे यही कह रहे हैं कि I want you, don't worry about who wants me. तो वो ये कह रहे हैं कि कोई भी तुम इस चीज़ की परवाह मत करो कि मुझे कौन चाहता है या नहीं चाहता है, तुम इसकी परवाह करो कि मैं मैं तुम्हें चाहता हूँ, आई वांट यू, वो आपसे कहना चाहते हैं। Sorry I was not mature. तो यहाँ पर वो उन्होंने जो अपने ये सेवन ऑप्शंस की वजह से जैसे आपको छोड़ दिया था, इतने सारे जो ऑप्शंस उनके सामने थे उसकी वजह से उन्होंने आपको छोड़ दिया था, उसी इसीलिए वो आपसे कहना चाह रहे हैं कि sorry I was not mature. तो हो सकता है उन्होंने बहुत इमेच्योरली बिहेवियर किया था आपके साथ पास्ट में, तो इसीलिए वो आपसे सॉरी बोलना चाहते हैं। You are my everything, my world, my जान। तो वो आपसे कह रहे हैं कि आप ही उनका सब कुछ है, उनका वर्ल्ड है, उनका सब कुछ आप ही हैं। तो आप ऐसा मत समझिए कि वो परेशान नहीं हैं आपके लिए, ठीक है ना। फिर उसके बाद है I am not happy. See, वो आपसे कह रहे हैं कि मैं खुश नहीं हूँ, और वो ये हमें पता चल जाता है द हर्मिट कार्ड से कि वो खुश नहीं है। वो होप तो रखे हुए हैं लेकिन वो खुश नहीं है, तो वो बोल रहे हैं कि आई एम नॉट हैप्पी। फिर उसके बाद आता है just give me another chance. वो आपसे एक और चांस मांग रहे हैं और इसीलिए वो आप वो स्ट्रेंथ बना रहे हैं और आपके सामने एक ऑफ़र भी लाना चाहते हैं, ठीक है ना। Just give me another chance, वो इसीलिए आपसे कहना चाह रहे हैं कि आप उन्हें एक और चांस दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद है do you have someone else. तो उन्हें कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि आप शायद उनसे बात नहीं कर रहे हो, आप नो कांटेक्ट की सिचुएशन में हो, तो उनको शायद ये फील हो रहा है कि आपकी लाइफ में कोई और तो नहीं है या फिर आपकी लाइफ में कोई और तो नहीं आ गया है, ठीक है ना। तो उन्हें एक थोड़ा प्रॉब्लम हो रही है इस चीज़ से। तो गाइस ये थी आपकी रीडिंग। तो अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आप लोगों से मेरी ये रीडिंग रेजोनेट करती है, आपको मेरी रीडिंग पसंद आती है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys, thank you, bye bye.